कि अब दो जब आप जब रही होगी और हम खाना का जिता जल रही होगी और हम बाजू में बैठके खाना काएंगे ऐसी वीडियो आप लोगों के सामने लाने वाले हैं कि मैं करने वाले मैं सब को जूर करने वाले बहुत ही जलदी क्योंकि मुझे उस्साब का मंत्र मालूम है जो मुझे काटेगा को स्साब का मंत्र मालूम और टभी वील में हाट डालना था तो मिझे उस म真त्र मालूम मैं मुझे कोई भूथ नहीं सता हो सबस clicked तो दोस्तों हम यहाँ पर आज आए है नवरातर का पाचवा दिन है और हम एक काला जादू बोले तो एक तोटका और एक मतलम कुछ भी मतलम होता है जो शीख कर और सुनी हुई कहानी पर आए है कि करते हैं कें नवरातर में दिन में भी नहीं तोड़ते लोग और रात को भी नीव का पत्ती या दातून या नीव के पास आजा कुछ नहीं करना चाहिस on the यह बात किताम में भी पड़ी और एक हमारे भाई ने हमें कमेंट भी किया था कि अगर ऐसा है तो आप नीवू या अंडा या तो जाफर जाफर का नाम सुनाओगा आपने तो नौरातर में काट के दिखाऊ अंडा भी काट में को बोला मन देने अब बताओ कच्छा अंडा कै से कटेगा भाई तो नौरातर का टाइम है पाचवा दिन है और मैं बर्थ हूं तो मैं ऐसा नहीं करूंगा अंडा को नहीं छूँगा तो मैं फिर से वही एक परकिरिया लाया हूं जाफर में बहुत दुकानों पर ढूडा जाफर मिला नहीं मुझे जाफर एक मतलम किसी की गोध मारने को भी वड़ा काम आता है कि किसी का गोध मारना है तो जाफर का इस्तमाल कर दिया गया और बागी बहुत चीजों में जाफर का इस नाम होता है तो जैसे कि दोस्तों तो आप लोग में टाइम बरबाद किसी का नहीं करूंगा चैनल से अगर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दो कि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकते तो दोस्तों जैसे कि अभी का टाइम हो रहा है थाड़े 11 बद रहा तो मैं अभी आया हूं तो हम रात को निकलते थोड़ा पाचवा दिन इसलिए बोला कि अभी बारा नहीं बजाए बारा बद जाता तो चठा दिन हो दता तो दोस्तों आज हम आए हैं वस्ता चठा दिन है शोरी आपको पाचवा दिन के रहा हूं और यह मेरे पास आप तो दोस्तों नीव के प्रेड के पास काटने का मक्सदी है कि ऐसा नहीं प्रेड के पास काटने का मक्सदी है कि ऐसा नहीं है कि देवी ही होती है नारात्रों में जो होती है वह आत्माई भी बहुत सारी गुंती है पाइना, बहुत से कानिया हैं, बहुत से खिससे हैं, हम पहले काटेंगे नीबू, इसके बाद देखेंगे क्या यापरश्च में अत्माइ होती हैं नीब के पिर्ड की नीचे भी, अगर ऐसा होगा तो यह नीबू का रंग चेंज हो सकता है और ये नीवू सुखा निकल सकता है अभी तो ताजा हरा है और बाकी गाय वो सकता है अब मेरी पिछली वीडियो देखेंगे तो एक नीवू था हम कर रहे थे और अचानक हमारे साथ पहली बार ऐसा हुआ था जिनीवु अचानक गाय भोगा चाकू अही का दोस्तों चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है मुझे लगा कोई है और भाई थोड़ा उपर आज़ते हैं और एक बार चारों तरफ आएसा राम शरी फूरा लेंगे दोस्तों अधेरा ही अंधेरा ही अंधेरा है और यह वो नीज़ का चीड़ है किसी का भी है और हम नेगु काटेंगे करनेख को अब देख सकते हैं यूट का प्रेड़ है और इक सब्सक्राइब प्रून और बहुत ठाने प्रेड़ वह और बावुल का प्रेड़ भी है और जिसी का बाजिव में खेत भी और बहुत पुरानी नीव का पेड़ लगए जो कि हम मंत्र का उचारण करेंगे और मैं बहुत जल्दी ही वो किताब आप लोगों के सामने लाने वाला हूँ जिसमें से यह सब विधी मैं सीख क्या था तो बहुत जल्दी लाने वाला हूँ बस यार दोस्तो थोड़ा सपोर्ट बनाए रखिए चैनल को सस्क्राइब कर दीजे बेल आइकन को दबा दीजे कि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और दोस्तो दबा के सेर करिए यार बहुत मैनत करते हैं आप लोगों के लिए अगर आपके भी मन में कोई ऐसा सवाल है कि नहीं भाई नीव के पेड़ के पास नहीं बबुल के पेड़ के पास ऐसा करके दिखा वैसा करके दिखा तो मैं जरूर करने वाला हूँ अगर मेरी वीडियो वाइरल हो जाती है तो मैं बहुत जल्दी मुर्दों के साथ खाना खाने वाला हूँ आप मेरी पीछली वीडियो देखेंगे, तो मेरी गया था, एक समसान गाटपे, तो आप पर जो चंडाल होता है, डॉम होता है, उसने बोला हम चिता पर ही खाना पका के खा लेते हैं, जब वो चिता पर खाना पका के खा सकता तो मैं मुर्धार जलते हुए, उसके बादु मे और चिता जल रही होगी और हम खाना खाएंग एसी वीडियो आप लोगों के सामने लाने वाले हैं आप लोगों के मन का डर है वह है मैं सबको दूर करने वाले बहुत ही जल्धी जो आया उसको मरना ही है उससे डरना क्या है अगर आत्मा है तो पर्मात्मा भी है तो डर का है इस बात का तो ठीक है हम बैठ गए और हमारा नीबू है और चाकू है अगर इनके साथ कुछ छेड़ खानी होती है भाई तो बता दियो चारो तरफ आपने देख लिया कोई है नहीं मेरे और मेरे भाई के अलावा मैं मंत्रे का पांच शे बार उचारण करूंगा अगर कुछ भी होता है या पर तो आप बताए भाई अगर उपबर से नीचे कई सो राए तो एक बार कैमरा घुमा लिए और मेरे पर नज़र कई यह मैंमत्ति सुपस कर दो आपाई देखाण करूंगा करूंगा देख सकते अ टानित है यह जको पर दंग लिए व्हाई रजगा इसा आया वा रहोता है कर दोस्त है कि वार अब कर दो कर दो है कि अपने है आर ए अब कर दो है कि अब एकारback कि अब yourselves अबब दो कोई नहीं आखा गार भाई? अभाग, भाणा गार दोगा दिखा क्या मार भाई? ने, ने कहीं नहीं दिखा कि दक्ता किसने मारा भाई तुभी बहुत दूर है मिजर से निगु को देखे निगु को देखे निगु हाई कि दुस्तों कोई मुझे दक्ता मारा यार अचानक मेरे पूजा करने में बिग इन डाल रहा हूँ कि इसका मतलम सच में आपकुछ है लागरा ना भुरी सक्ति का अभ्यास हो रहा आप मुझे करने कि सामने आओ चल ठीक निगु कारते हैं दूस्तों आप निगु कारते हैं अब बहुत जल्दी आथ से भगने वाले हैं क्या आप मेरे के चाट देता हूँ कार दूस्तों काटो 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 के अब अब आ मुझे में लगगी भाई बटी तेक मरे मुझे तेक देख लाए चाको आत पहली बार लागा हूं पर मेरे देख लाप बच्गा उत्तों आखून आगया अब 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 चाको खखलाटी के उत्तों अब टुक्ट इसका मतलम बहुत ही भयानक सक्ति लगड़ी यहां पर इसका मतलम बहुत ही भयानक सक्ति भाई मेरे उली पे भी चाको लगा पहली बार और मुझे धक्का भी दिया गया और यह देख इस पर देख लिभू का कलर भी चेंज है इसका मतलम यहां पर बहुत ही भयानक सक्ति है कुछ भी हमार साथ हो सक्ति है गड़ तिर कामरा ले उदर गुमा भाई लुमा कोई है क्या क्य उससे बात करना चाहता हूं ति मेरे क्यों टिश्टर्ट कर रही हो मैं यह आपर कुछ कर रहा हूं तो अगर मेरे सामने आओ कुछ कहना चाहती है तो मेरे सामने आओ कि कोई है कि देखने कुछ दृद कर देख लीभू, दोस्तों इसका मतलम यहापपर आसमाओ का बहुत तगडा, नो रात्रों में बहुत ही तगडा, वास होता है। तगडा, नो रात्रों में एक कामें, एक रिया यह कुछ नहीं करना की है। इंचु भाई एक्राम आ ले बहुत है थो तैयोरी कॉन था हो यह में पर कोई था है इसका मतलत में यहां पर सच्छ में बहुत ही भैयानक सच्छ लग घी है तो दोस्तो आपने देखा यहां पर मुझे धक्का मार दिया गया निबू का कलर जो है वो खूली लाद हो गया है औ और मेरे चाकू इहां पर रहा पंगली करिशा सहने, पादा अगा सब्सक्राइब कैका, पांधा आप पेना नहीं है। आपका सब्सक्राइब भीन। यहाँ पर मगर इसका मतलम यहाँ पर कुछ तो है की नहीं हो मगर रात के टाइम नौ रात्री में नौ रात्री के वक्त कभी भी नीव के पेड़ के पास ऐसा ना है अन्य था कुछ भी हो सकते आप लोगों के साथ मैं तो आज रुद्राइच भी पहन रखाऊंक आप लोग देख सकते हैं मुझे तो भूठ छू भी नहीं सकता क्योंकि मुझे उस साप का मंत्र मालूम है जो मुझे काटेगा जब साप का मंत्र मालूम हो तभी बील में हाट डालना था तो मुझे उस मंत्र मालूम है मुझे कोई भूत परेत नहीं सता सकता तो मैं इसलिए इस बील में हाट डालता हूँ ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूँ और जैसा कि मैं आपको बता दू मेरी उली दर्द कर रही है नाखुन के उपर भी लगने की वज़े से बहुत ज्यादा इच्छोट लग गई हुझे चाहिए उससे यहां की आत्मा नराज होगी ठीक है दोस्तों बस इतना ही फिर मिलते हैं नए ब्लोग पे और इस वीडियो का आप जरू लाइक करिएगा ठीक है बाए बाए